स्टूडेंट्स, Thermistors पर बात करते हैं। देखिए दो वर्ड से बना है एक्चुअली, एक को हम कहते हैं थर्मल और दूसरा जो वर्ड हमारे पास वो है रेजिस्टर। तो जब हम थर्मल और रेजिस्टर देखें, इन दोनों वर्ड्स को अगर हम कंबाइन कर लें तो शॉर्टली हम, हम इनको क्या कहते हैं, Thermistors. Thermistors ऐसे रेजिस्टर्स जिनकी रेजिस्टेंस डिपेंड करती है टेम्परेचर पर, उनको हम कहते हैं Thermistors. अब देखें, जिस तरह के हमने रेजिस्टेंस की या रेजिस्टिविटी की प्रॉपर्टीज पढ़ी थी, सपोज कर लेते हैं एक वायर है, फर्स्ट हम इसको कंसिडर कर लेते हैं ये एक मेटालिक वायर है, मेटल से बना हुआ है। आप कंसिडर कर ले एक कंडक्टर है, कंडक्टर के अंदर चूंकि हम कहते हैं जो स्मॉल पार्टिकल्स जिनसे ये बना होता है उनको हम एटम्स कहते हैं, ये आप कंसिडर कर ले एटम्स हैं, इनके दरमियान स्मॉल स्पेसेस यूं हम बना सकते हैं उनको। अब देखिए यहाँ पर हम तीन लेयर्स शो कर रहे हैं, थ्री लेयर्स, एक ये एटम्स का लेयर, ये दूसरा लेयर सेम वे, और इस तरह हम तीसरा एक लेयर बना सकते हैं। यानी ये कंडक्टर हम शो कर रहे हैं कि ये स्मॉल पार्टिकल्स एटम से बना हुआ है, ये मैनी एटम्स हैं। अब देखिए जब इससे इलेक्ट्रॉन पास होता है, जब हम कहते हैं कि इलेक्ट्रिकल करंट एग्जिस्ट करता है कहीं पर, यानी जहां से जब इलेक्ट्रॉन्स पास होते हैं, सो ये इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, ये इन बिटवीन इन एटम्स के दरमियान जो स्पेसेस है एक्चुअली वहां से ये इलेक्ट्रॉन्स पास होते हैं। यूं फॉर एग्जांपल ये इलेक्ट्रॉन इस तरह पास होता है, आप यूं कंसिडर कर सकते हैं, that suppose यूं पास होता है। सो अगर आप देखें इस मेटालिक वायर को अगर आप हीट अप कर लें, यानी इसका, इसको हीट कहीं से प्रोवाइड कर लें, फायर से या किसी दूसरी जगह से इसको हीट अप कर लें, सो क्या होगा जब आप हीट अप कर लेते हैं इसको, तो यहां से हीट एनर्जी ट्रांसफर होगी और वो हीट एनर्जी इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगी हर एटम में, यानी एक एटम जितनी एनर्जी लेगा ये दूसरा एटम भी उतनी ही लेगा, तीसरे एटम भी उतना ही लेगा। इसीलिए हम लेते कहते हैं कि अगर आप देखें तो टेम्परेचर पर हर एक पॉइंट का सेम होता है, यानी जो एनर्जी हम प्रोवाइड करते हैं वो सारे एटम्स में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होती है, हर एक एटम को एक जितनी एनर्जी जो है वो मिलती है। सो जब आप इनको एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, सो देखिए एटम्स की थर्मल एनर्जी क्या हो जाएगी, वो इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि आपने इनको बाहर से और एनर्जी प्रोवाइड की, उनके पास अपनी भी एनर्जी थी, आपने और एनर्जी प्रोवाइड की, सो उनकी एनर्जी बढ़ गई। अब जब उनकी एनर्जी बढ़ेगी सो हम कहते हैं कि एटम्स तो ऑलरेडी अपनी जगह पर क्या कर रहे हैं, वाइब्रेशन कर रहे हैं। ये जो लाइंस है ये हम वाइब्रेशन के लिए बनाते हैं, यानी ये एटम जो है वो यूं वाइब्रेट करता है। हम फॉर सिंप्लिसिटी ये एक ही डायरेक्शन कंसिडर करते हैं, इस तरह वाइब्रेट करता है। तो अगर आप इसको और एनर्जी प्रोवाइड कर लें, तो देखें जब इसको आप एनर्जी प्रोवाइड करेंगे तो उनकी जो वाइब्रेशन है वो और भी ज्यादा एनर्जेटिक बन जाते हैं, एम्पलीट्यूड भी बढ़ता है उनका और उनकी जो स्पीड है वो भी बढ़ती है वाइब्रेशन की। यानी एनर्जी प्रोवाइड करने से, हीट प्रोवाइड करने से एटम्स की जो वाइब्रेशन है वो इंक्रीज हो जाती है, और जितनी वाइब्रेशन इंक्रीज होगी उतनी ही ज्यादा जो इलेक्ट्रॉन्स है वो इन एटम्स के साथ कोलाइड करेंगे, यानी उनके दरमियान टकराव जो है वो ज्यादा हो जाएगा। जब देखिए ये एटम इस तरह रैपिडली वाइब्रेट करेगा तो जो इलेक्ट्रॉन यहाँ से पास होगा वो इसके साथ टकराएगा, इस तरह ये एटम भी वाइब्रेट करेगा, इसके साथ भी टकराएगा। तो जितना आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे उतना क्या बढ़ेगा, रेट ऑफ कोलिजन बढ़ेगा। जितना टेम्परेचर इंक्रीज होगा उतना उन इलेक्ट्रॉन और एटम्स के दरमियान जो कोलिजन्स है, जो टकराव है, वो क्या होगा, वो इंक्रीज होगा। और जितना कोलिजन इंक्रीज होगा उतनी इलेक्ट्रॉन की जो स्पीड है वो क्या हो जाएगी, वो डिस्टर्ब हो जाएगी, या हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन की स्पीड कम हो जाएगी। और एज ए रिजल्ट हम क्या कहते हैं, कोलिजन बढ़ने का जो हमारे पास रिजल्ट होता है वो क्या होता है, रेजिस्टेंस का, यानी जो अपोजिशन है मोशन के लिए वो इंक्रीज हो जाता है। तो जितना कोलिजन बढ़ेगा एटम्स का और इलेक्ट्रॉन्स का, उतना जो है उसका रेजिस्टेंस बढ़ेगा। और इसीलिए हम कहते हैं कि जो कंडक्टर्स है उनका जब टेम्परेचर बढ़ता है तो एज ए रिजल्ट उनका रेजिस्टेंस इंक्रीज होता है और उतनी ही उसमें इलेक्ट्रॉन की ज्यादा एनर्जी जो है वहां पर लॉस हो जाती है, इलेक्ट्रॉन एनर्जी वहां पर लूज करता है। सो ऐसे रेजिस्टर्स जिनकी जो रेजिस्टेंस है जो टेम्परेचर पर वो डिपेंड करती है तो उनको हम क्या कहते हैं, थर्मल रेजिस्टर। जिस तरह के यहाँ पर हमने पढ़ा कि टेम्परेचर बढ़ाने से इस मेटल की जो रेजिस्टेंस है वो बढ़ गई, सो इसीलिए हम कहेंगे कि इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम एक थर्मिस्टर कहेंगे। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखें ये हमारे पास क्या था, कंडक्टर था, और कंडक्टर की जब हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं, कंडक्टर की जब आप टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो उसके साथ उसकी जो रेजिस्टेंस है वो भी बढ़ती है, यानी टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टेंस भी बढ़ता है, टेम्परेचर कम करने से रेजिस्टेंस भी कम होता है, यानी दोनों के दरमियान क्या है, एक लीनियर जो है प्रोपोर्शन है, एक लीनियर रिलेशन है दोनों के दरमियान। लेकिन इसके अलावा अगर हम semiconductors पर बात कर लें, ये फॉर एग्जांपल एक semiconductor है, तो फिर क्या होता है वहां पर, चूंकि semiconductor में अगर आप लो टेम्परेचर्स पर देखें तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स वहां पर नहीं होते, कंडक्टर्स में अवेलेबल होते हैं लेकिन semiconductors में नहीं होते, चूंकि वहां पर इलेक्ट्रॉन्स जो है वो एटम्स के साथ बाउंड होते हैं। तो जब आप बहुत लो टेम्परेचर्स पर देखते हैं तो यहाँ पर फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते, as a result free electrons जब नहीं होंगे सो मूवमेंट ऑफ चार्जेस जो है वो बहुत ज्यादा कम होगी या फिर नहीं होगी।
बहुत कम टेम्परेचर पर या स्मॉल टेम्परेचर्स पर कम मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होगी, तो इसीलिए हम कहते हैं कि इनका जो रेजिस्टेंस है वो लो टेम्परेचर पर ज़्यादा होता है, क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन्स उसमें नहीं होते, बाउंड होते हैं। लेकिन जब हम इनको हीट अप करते हैं, अब यहाँ पर हीट देने से क्या होता है, ये हीट हर एक एटम में डिस्ट्रीब्यूट होता है और एज ए रिजल्ट क्या होता है कि एटम्स के अंदर जो लास्ट शेल में इलेक्ट्रॉन्स हैं उनकी एनर्जी भी बढ़ती है इस हीट की वजह से, और एज ए रिजल्ट जब उनकी एनर्जी कंडक्शन वैलेंस इलेक्ट्रॉन में इतनी बढ़ जाए कि वो इस शेल से बाहर चले जाए, सो वो फ्री हो जाते हैं और एज ए रिजल्ट वो क्या करते हैं, कंडक्शन के लिए अवेलेबल बन जाते हैं। तो हम कहते हैं कि ऐसे जो हमारे पास semiconductors हैं, ऐसे मटेरियल्स में क्या होता है, हीट अप देने से रेजिस्टेंस क्या कम हो जाता है, क्योंकि वहां पर फ्री इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल हो जाते हैं और मेटल्स में टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टेंस इंक्रीज होता है। सो, इसीलिए हम कहते हैं कि ये semiconductor जो है हमारे पास, अगर हम यहाँ पर टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे सो यहाँ पर हमारे पास जो रेजिस्टेंस है वो क्या होगा, वो डिक्रीज होगा, यानी मेटल्स का अपोजिट फिनोमिनन है यहाँ पर। तो जो मेटल्स हैं उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम कहते हैं पीटीसी, यानी पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट। ऐसे मटेरियल्स, ऐसे Thermistors जिनकी रेजिस्टेंस टेम्परेचर बढ़ाने से बढ़ती है उनको हम कहते हैं पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट। उनका जो टेम्परेचर कोफिशिएंट है वो क्या होता है, वो पॉजिटिव होता है। और अगर हम semiconductors की देखें तो यहाँ पर क्या होता है, टेम्परेचर इंक्रीज करने से रेजिस्टेंस कम हो जाता है, टेम्परेचर कम करने से रेजिस्टेंस इंक्रीज होता है। तो इसीलिए इनको हम कहते हैं कि इनका जो टेम्परेचर कोफिशिएंट है वो नेगेटिव है, इसीलिए इनको हम कहते हैं एनटीसी, नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट। जो कोफिशिएंट होता है क्योंकि वो बढ़ाने से, टेम्परेचर बढ़ाने से वो डिक्रीज होता है या कम करने से वो इंक्रीज होता है, इसीलिए इनको हम कहते हैं नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट। और ये हम मुख्तलिफ जगहों पर यूज करते हैं। जो इनकी इंपॉर्टेंट यूज है अगर आप देखें तो वो हमारे पास कार्स में भी होता है। कार्स में चूंकि यहाँ पर जो टेम्परेचर कोफिशिएंट, जो टेम्परेचर में जब चेंज आता है उसकी वजह से उसकी रेजिस्टेंस में चेंज आता है और एज अ रिजल्ट जो Thermistors है वो टेम्परेचर चेंज को बहुत ज़्यादा सेंसिटिवली फील करते हैं, उसको सेंस करते हैं। तो हम कहते हैं कि अगर आप फॉर एग्जांपल एरोप्लेन्स में देखें, जो एयरक्राफ्ट्स होते हैं, एयरक्राफ्ट्स में वहां पर जो उनके विंग्स होते हैं एयरक्राफ्ट्स के, वहां पर ये लगे होते हैं और अगर फॉर एग्जांपल उनके विंग्स के ऊपर आइस जो है वो स्टोर हो जाती है, सो टेम्परेचर जो है विंग्स का वो कम हो जाएगा और एज ए रिजल्ट थर्मिस्टर क्या करेगा, वो उस टेम्परेचर चेंज को सेंस करेगा। थर्मिस्टर बताएगा कि यहाँ पर टेम्परेचर कम हो रहा है और एज ए रिजल्ट जब वहां पर टेम्परेचर कम हो जाता है बहुत, तो फिर हम वहां पर क्या करते हैं, एक हीटर वहां पर लगा होता है वो हम ऑन कर लेते हैं और जिसकी वजह से आइस जो है वो मेल्ट हो जाती है। तो इसी तरह मुख्तलिफ जगहों पर हम इसको यूज कर सकते हैं।
टेम्परेचर बढ़ने को, टेम्परेचर इंक्रीज करने को ये भी सेंस कर सकते हैं और टेम्परेचर के कम या डिक्रीज होने को भी ये सेंस कर सकते हैं। तो ऐसे मटेरियल्स, ऐसे रेजिस्टर्स जिनकी रेजिस्टेंस डिपेंड करती है टेम्परेचर पर, उनको हम कहते हैं Thermistors.